हेलो दोस्तों नमस्कार। आज की इस video में हम बात करने वाले हैं ऐसे कुछ Mutual fund के बारे में जो कि अगर आप उसमें कुछ ही अमाउंट यहां पर ऐड करते जाते हैं तो आप वहां पर करोड़ों रुपए निकाल सकते हैं कुछ ही समय में। और इसी के साथ में अगर आप दो लाख रुपए यहां पर लगा के छोड़ देते हैं एक ही बार में, ठीक है, तब भी आप यहां पर करोड़ों रुपए निकाल सकते हैं कुछ ही समय में। तो वो कितने समय में निकाल सकते हैं और किस तरीके से निकाल सकते हैं, कौन-कौन से Mutual fund हैं और एक्चुअली में हमें कौन से Mutual fund में अपने पैसे को निवेश करना चाहिए, तो चलिए ये सारी बातें जानने के लिए चलते हैं लैपटॉप की स्क्रीन पर। तो जैसे कि मैं यहाँ पर लैपटॉप की स्क्रीन पर आ चुका हूँ, तो चलिए मैं यहाँ पर क्रोम को ओपन कर लेता हूँ। क्रोम को ओपन करने के बाद जो सबसे ज़्यादा रिटर्न दे रहे हैं वो है Mutual fund कॉन्ट्रा। जैसे कि कॉन्ट्रा जो Mutual fund है वो एक्चुअली में होते क्या हैं, जो कि सबसे ज़्यादा हाई रिटर्न देते हैं, ठीक है। और इसमें मैंने यहाँ पर खुद अपना पैसा यहाँ पर इन्वेस्ट भी कर रखा है, यहाँ पर साढ़े तीन लाख रुपए। और इसी के साथ में मुझे यहाँ पर एक साल हुई है जो कि मेरा पैसा यहाँ पर हो चुका है पाँच लाख से ऊपर हो चुका है। इसका आपको स्क्रीनशॉट भी यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। तो जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं S B I contra fund regular plan growth, पर हमें यहाँ पर रेगुलर में नहीं करना है। जैसे कि हमें यहाँ पर डायरेक्ट में करना है तो हम यहाँ पर डायरेक्ट सिलेक्ट कर लेंगे और उसके बाद में हम गो पर सिंपली क्लिक कर देंगे, क्योंकि हम यहाँ पर जो पैसा है हम खुद से यहाँ पर उस Mutual fund में पैसे को निवेश करेंगे और उसी से ही हम यूनिट को बाय कर लेंगे। तो जैसे कि यहाँ पर ये पेज है, यहाँ पर ओपन हो रहा है। जैसे कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं S B I control fund direct plan growth, ठीक है। अब इसमें आप यहाँ पर देख सकते हैं जो इसकी एनएवी है, जब मोटी मोटी बातें हैं मैं इसमें आपको समझाते चलता हूं ताकि आपको पूरी तरीके से यहाँ पर जो आपके मन में किसी भी प्रकार का कोई भी सवाल ना रहे, ठीक है। तो यहाँ पर देखने को मिल जाती है एनएवी। एनएवी की फुल फॉर्म होती है नेट एसेस वैल्यू, ठीक है। एनएवी एक यूनिट समझ सकते हैं, जब भी Mutual fund लॉन्च होता है तो उसके अंदर कुछ पैसा ऐड किया जाता है और उस पैसे से यानी कि दस रुपए के हिसाब से एनएवी बना दी जाती है। और एनएवी की जैसे कि एक हज़ार बन गई या फिर दस हज़ार बन गई या फिर एक लाख बन गई, ठीक है, तो वो एनएवी है वो सीमित रहती है, पर उसकी जो वैल्यू है वो ऊपर नीचे होती रहती है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो दस, दस रुपए से एनएवी बढ़कर वो जो कि यहाँ पर हो चुकी है चार सौ सत्ताईस पॉइंट इक्कीस पैसे आज की डेट में, ठीक है। और यहाँ पर जो एक्सपेंस जो रेट है वो है जीरो पॉइंट सत्तावन। अगर एक्सपेंस जो रेट है वो एक्चुअली में होता क्या है, सबसे पहले हम ये समझ लेते हैं। जो एक्सपेंस रेट है वो होता है जब भी हम रेगुलर के थ्रू जाते हैं तो एक्सपेंस जो रेट है वो यहाँ पर हाई हो जाता है, ठीक है। यानी कि यहाँ पर होगा वन पॉइंट छप्पन ऐसे कुछ होगा। अब एक्सपेंस रेट का मतलब जैसे कि रेगुलर के थ्रू जाते हैं तो हम एक एजेंट को बाय करते हैं, ठीक है। इसीलिए मैं आपको बता रहा हूं कि आप रेगुलर के थ्रू ना जाकर, ठीक है, हम डायरेक्ट के थ्रू जाएंगे, ठीक है। अगर हम रेगुलर के थ्रू जाएंगे तो कहने का मतलब है हम एक एजेंट को बाय करेंगे। अब उस एजेंट जो जिस एजेंट को हम बाय करेंगे तो वो एजेंट क्या करेगा, उस Mutual fund में पैसे को इन्वेस्ट कर देगा हमारा, ठीक है, और उस Mutual fund से जो भी यूनिट मिलेंगी वो हमें दे देगा, ठीक है। उसका ये काम होता है। और उसका काम होता है बताना कि आखिर ये Mutual fund कैसा है और इस Mutual fund की खासियत क्या क्या है, वो सारी चीज़ें बताते हैं, ठीक है। तो हालांकि ये सारी चीज़ें आपको जानने की ज़रूरत नहीं है, ये सारी चीज़ें मैं आपको खुद ही बता रहा हूँ फ्री में, ठीक है। तो यही होता है। और उसका जो एक्सपेंस जो रेट है वो बढ़ जाता है, तो ऐसे में जो आपके पैसे से ही कमीशन, ठीक है, उस जो आप एक एजेंट को बाय करते हैं उसके पास जाती है और उसके लिए कमीशन हम या फिर आप नहीं देंगे। जिस Mutual fund में पैसे को इन्वेस्ट किया होगा वो company या फिर वो बैंक उस जो कि आपने एजेंट बाय किया है उसके लिए वहां पर कमीशन देती रहेगी हर साल, ठीक है, जब तक आपका पैसा उसमें जमा रहेगा। तो अब यहाँ पर हम डायरेक्ट direct plan में हम यहाँ पर पैसे को इन्वेस्ट कर रहे हैं तो हमारा कोई एजेंट ही नहीं है, तो कहने का मतलब है हमारा कोई एजेंट नहीं है, तो जो एक्सपेंसिव रेट है वो यहाँ पर कम होगा, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं जीरो पॉइंट सत्तावन है, ठीक है। तो ये तो आपको यहाँ पर सब कुछ समझ में आ ही गया। अब ये यहाँ पर जो कॉन्ट्रा फंड है एक्चुअली में ये काम किस तरीके से करता है, जैसे कि बिल्डिंगें बनना, प्रॉपर्टीज बनना। तो अगर आप इसमें पैसे को निवेश कर रहे हैं तो आपको थोड़ा धीरज रखना पड़ेगा और आप लॉन्ग टाइम में ही यहाँ पर अधिक प्रॉफिट ले सकते हैं, ठीक है। इसी के साथ मैं आपको ये बता दूं, जब भी आप इसमें पैसे को विड्रॉल करेंगे, अपने खाते में लेंगे, तो आपको कौन-कौन से टैक्स लगेंगे, ठीक है। तो यहाँ पर जो पहले था कि आपको एक लाख की वहां पर छूट मिलती थी, ठीक है, और उस पर आपको दस परसेंट के हिसाब से टैक्स पे करना पड़ता था, जो कि अगस्त से पहले, ठीक है, जो कि देख सकते हैं जो अपडेट हुआ है वो हुआ है तीस सितंबर को, जो कि आप यहाँ पर देख सकते हैं पोर्टफोलियो, ठीक है। तो यहाँ पर इन्होंने क्या कहा है, जैसे कि जो आप पैसा इसमें निवेश करते हैं, जब भी आप विड्रॉल करेंगे तो आपको कौन-कौन से टैक्स लगेंगे, ठीक है। जैसे कि अगर आप एक साल से यानी कि बाद में पैसे को या फिर आपका एक साल हो जाता है, ठीक है, उसके बाद आप उस पैसे को निकालते हैं तो आपको long capital gain tax pay करना पड़ेगा, जो कि आपको 12.5 यानी कि 12.5% आपको पे करना पड़ेगा। इसकी कैलकुलेशन मैंने आपको पिछली वीडियोस में बता दी है कि आखिर इसकी कैलकुलेशन किस तरीके से होती है। काफी लोगों को इसकी कैलकुलेशन करना नहीं आती है, ठीक है। वो क्या सोचते हैं कि भाई अगर मान लो इसमें हमें 20% भी मिल गया, ठीक है, तो हमें 12% टैक्स पे करना पड़ जाएगा सरकार के लिए, तो हमें बचा कितना 7.5%, तो 7.5% से हम यहाँ पर रिस्क क्यों लें, ठीक है। तो ऐसे में यह है कि आपको यहाँ पर ये कैलकुलेशन समझने के लिए तो सबसे पहले आपको मेरी video देखनी पड़ेगी, वो आपको video के डिस्क्रिप्शन में या फिर आपको स्क्रीन पर लास्ट में शो हो जाएगी, ठीक है। उस video को देख लीजिएगा, आप ये अच्छी तरीके से समझ जाएंगे, ठीक है। उसके बाद में आ जाता है अगर आप लॉन्ग टाइम कैपिटल गेन अगर आपको टैक्स लगता है तो उसमें आपको एक लाख पच्चीस हजार की छूट भी मिलती है, ठीक है, एक लाख पच्चीस हजार की छूट मिलती है। और इसी के साथ में अगर आप एक साल से पहले पैसे को विड्रॉल करते हैं, अपने खाते में लेते हैं, तो उसमें आ जाता है short time capital gain tax, ठीक है। तो इसमें आपको क्या होता है कि आपको बीस परसेंट टैक्स पे करना पड़ता है। अब यहाँ पर झोल क्या है, सबसे पहले ये समझ लेना चाहिए आपको कि बीस परसेंट टैक्स पे करना पड़ेगा। वो टैक्स जो आपका प्रॉफिट होगा उस पर टैक्स पे करना नहीं पड़ेगा, सारे ही पैसे पे टैक्स पे करना पड़ेगा। और एक साल से बाद में पैसे निकालते हैं तो आपका जो भी आपने इन्वेस्ट किया होगा वो एक घाई हटा देंगे। उसके बाद में जितना भी आपका अमाउंट बना उसमें से एक लाख पच्चीस हजार रुपए को निकालेंगे और उसके बाद में आपको बारह पॉइंट फाइव के हिसाब से आपको टैक्स पे करना पड़ेगा सरकार के लिए, जो कि लॉन्ग टाइम कैपिटल गेन लगता है तब, ठीक है। शॉर्ट टाइम पर लगता है तो मैंने आपको बता ही दिया है कि आपको बीस परसेंट इस पे टैक्स पे करना पड़ेगा। इसी के साथ में एक टैक्स पे करना और भी पड़ता है अगर आप शॉर्ट टाइम में पैसे को निकालते हैं तब, ठीक है। वो एक्चुअली में क्या होता है, एक होता है एग्जिट लोड, ठीक है, एग्जिट लोड होता है। अब एग्जिट लोड एक रुपए होता है या फिर एक रुपए से कम होता है या फिर एक साल के लिए होता है। कहने का मतलब है अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं तो आपको एक परसेंट एग्जिट लोड देना पड़ेगा, ठीक है। तो ये बात को आपको समझ लेना चाहिए। जो इसका एग्जिट लोड है वो आपको एक ही परसेंट देना पड़ेगा अगर आप एक साल से पहले पैसे को निकालते हैं तो, ठीक है। तो मैंने आपको ये तो बता ही दिया कि आखिर इसकी कौन कौन सी कटौती लगती है जब भी आप विड्रॉल करते हैं, और इसी के साथ में एनएवी क्या होती है, एक्सपेंस रेट क्या होता है, ठीक है, और लॉन्ग टाइम कैपिटल जो कि मैंने आपको बता ही दिए हैं, ठीक है। अब चलिए चलते हैं मुद्दे पर, ठीक है। जैसे कि आप यहां पर देख पा रहे हैं, यहां पर एक साल में जो इसने रिटर्न दिया है वो दिया है, यहां पर देख पा रहे हैं, सॉरी एक मंथ हो गया, यहां पर एक साल में सिलेक्ट कर देता हूं सैंतालीस पॉइंट आठ। कहने का मतलब है आज की ही डेट में आपने दो हज़ार तेईस में एक लाख रुपए इसमें निवेश किए होते तो आज उन पैसों की जो वैल्यू होती इसमें वो होती एक लाख सैंतालीस हजार आठ सौ के करीब यहाँ पर रुपए होते वो आपके, ठीक है। तो आप यहाँ पर समझ सकते हैं। इसी के साथ में पर यहाँ पर इन्होंने ये भी कहा है जैसे कि दो साल या फिर पाँच साल या फिर हम यहाँ पर आल पे सिलेक्ट कर देते हैं, ठीक है। अब आखिर हम आल पे सिलेक्ट कर देते हैं तो यहाँ पर जो अमाउंट हमारी देखने को मिल रही है, यानी कि जो हमें लमसम एवरेज यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यानी कि जो रिटर्न का वो यहाँ पर देखने को मिल रहा है उन्नीस पॉइंट ठीक है। अब 19 पॉइंट हमें चौहत्तर देखने को मिल रहा है। अगर हम इस Mutual fund में पैसे को निवेश करते हैं तब ये कॉन्ट्रा फंड है, ये सबसे ज़्यादा रिटर्न देते हैं, ठीक है। तो यहाँ पर मैं चलता हूँ सबसे पहले अपनी वेबसाइट पर। अब इसकी कैलकुलेशन हम करके देखेंगे। 19 पॉइंट वहाँ पर था करीब चौहत्तर, तो हम यहाँ पर 18 मान लेते हैं या फिर 19 मान लेते हैं। चलिए हम यहाँ पर 19 ही मान लेते हैं, ठीक है। हालांकि 19 से कम देगा नहीं वो, ठीक है, फिर भी हम मान रहे हैं, ठीक है। चलिए मैं यहाँ पर 19 कर देता हूँ, 19 कर दिए। और यहाँ पर अगर हम पच्चीस रुपये भी, यानी कि पच्चीस सौ रुपये अगर हम यहाँ पर पे करते हैं, ठीक है, जैसे कि आज की ही डेट में हम यहाँ पर कर देते हैं, ईयर के लिए कर देते हैं 21 या 22, ठीक है। चले 22 में करके देखता हूँ, मैंने यहाँ पर कर दिया 22, ठीक है, या फिर आप यहाँ पर मैं 23 ही कर देता हूँ। चलिए मैं यहाँ 23 कर देता हूँ, तो आप यहाँ पर देख सकते हैं। और यहाँ पर जो अमाउंट है मैं यहाँ पर कर देता हूँ कम, थोड़ी सी अमाउंट कर देता हूँ, मैं यहाँ पर 2300 के करीब कर देता हूँ, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हैं, अगर आप यानी कि तेईस सौ रुपये पे करते हैं और इसी के साथ में 23 साल तक आपकी एसआईपी चलती है, ठीक है, और आपको 19% का भी आपको अगर आपको रिटर्न मिलता है तो आपकी जो अमाउंट होगी वो होगी यहाँ पर जमा, वो होगी 6 लाख, जो कि देख सकते हैं पैंतीस हजार, ठीक है। इसी के साथ में अब आपको जो प्रॉफिट होगा, ठीक है, जो आपको प्रॉफिट होगा 23 सालों में वो यहाँ पर होगा एक करोड़ पाँच हजार, ठीक है, जो कि आप यहाँ पर देख पा रहे हैं एक करोड़ पाँच, ठीक है। इसी के साथ में आप जो प्रॉफिट होगा वो होगा आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, यानी कि एक पॉइंट जीरो फाइव करोड़, ठीक है। जो आपको प्रॉफिट होगा, जो आपको छह पॉइंट पैंतीस लाख रुपए पे आपको यहाँ पर जो प्रॉफिट होगा वो होगा एक पॉइंट जीरो फाइव करोड़, ठीक है। अब जो टोटल आपको यहाँ पर अमाउंट मिलेगी तेईस साल बाद वो यहाँ पर मिलेगी एक करोड़ पॉइंट ग्यारह करोड़, ठीक है, यानी कि एक पॉइंट ग्यारह करोड़, जो कि आपको यहाँ पर इतनी अमाउंट मिलेगी। अगर आज की ही डेट में आप यहाँ पर अपनी एसआईपी को शुरू कर देते हैं, तेईस सौ रुपये पर मंथ पे करते हैं और तेईस साल तक अगर आप पे करते रहते हैं तो आपको यहाँ पर जो प्रॉफिट होगा वो होगा, यहाँ पर आप देख ही सकते हैं, यानी कि तेईस साल बाद आप यहाँ पर जो कि तेईस सौ रुपये से अगर आप अपनी एसआईपी चलाते रहते हैं और तेईस साल तक अगर आप पे करते हैं तो आपको यहाँ पर वन पॉइंट जो कि ग्यारह करोड़ रुपए का आपको यहाँ पर देखने को मिल जाएगा प्रॉफिट के साथ, जो कि आपको अमाउंट मिलेगा, ठीक है। इसी के साथ में हम यहाँ पर जैसे कि अगर हम यहाँ पर पे कर देते, यानी कि पच्चीस सौ कर देते हैं, जैसे कि हम यहाँ पर जो इन्वेस्टमेंट है वो हम पच्चीस सौ कर देते हैं ये वाला, ठीक है।
काफ़ी लोग पच्चीस सौ रुपये काफ़ी आराम से पे कर सकते हैं और यहाँ पर हम कर देते हैं बाईस। तो यहाँ पर देख सकते हैं निन्यानवे पॉइंट छियासी लाख, कहने का मतलब है आपको यहाँ पर करीब चौदह हजार रुपये कम रह जाएंगे अगर आप यहाँ पर पच्चीस सौ रुपये पे करते हैं और बाईस साल तक चलाते हैं तब, ठीक है। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं, ठीक है। तो आपको करीब यहाँ पर चौदह हज़ार रुपये कम आपको एक करोड़ रुपए मिल जाएंगे, जो कि आपको छः पॉइंट छः लाख रुपए आपको इसमें निवेश करना होगा, जो कि पच्चीस सौ रुपये के हिसाब में पे करते हैं तब, ठीक है। आप चलिए आप देख सकते हैं तो आपको यहाँ पर इतनी अमाउंट मिलेगी, ठीक है। तो आप यहाँ पर ये सब कुछ समझ ही सकते हैं। उसके बाद में जो कैलकुलेशन है, यानी कि कितना टैक्स पे जाएगा, तो वो चीज़ आप मेरी वो उस video को देख लीजिएगा, आप उस video को देखकर समझ जाएंगे, जो कि आपको description में या फिर आपको स्क्रीन पर लास्ट में शो हो जाएगी वो, ठीक है। अगर आप यहाँ पर दो लाख रुपए जमा करते हैं, जैसे कि मैं यहाँ पर दो लाख रुपए जमा कर देता हूँ, इक्याई ढाई सैकड़ा हजार दस हजार लाख, ठीक है। मैंने दो लाख रुपए यहाँ पर जमा कर दिए हैं और मैं यहाँ पर पैसे को रहने देता हूँ लमसम बीस साल, ठीक है। बीस साल मैं यहाँ पर रहने देता हूँ, देखता हूँ क्या फर्क पड़ता है। मैंने यहाँ पर बीस साल रहने दिया है, जो रिटर्न है वो हम मान लेते हैं उन्नीस परसेंट, ठीक है। हालांकि वो उन्नीस परसेंट से अधिक दे दे, पर हम यहाँ पर उन्नीस ही मान के चल रहे हैं, ठीक है, उन्नीस। तो यहाँ पर आ जाता है करीब चौंसठ। अगर हम यहाँ पर यानी कि साल बढ़ा देते हैं, ठीक है, जैसे कि हम यहाँ पर कर देते हैं बाईस कर देते हैं, सॉरी यहाँ पर हो गया, हाँ बाईस हो गया, तो यहाँ पर हो जाता है इक्यानवे। अगर हम यहाँ पर तेईस कर देते हैं तो हाँ, अगर हम यहाँ पर दो लाख रुपए आज की डेट में हम यहाँ पर जमा करते हैं और हमें उन्नीस परसेंट का आखिर हमें रिटर्न मिलता है, ठीक है, तो हमें दो लाख रुपए के यहाँ पर जो रुपए मिलेंगे तेईस साल बाद वो मिलेंगे यहाँ पर वन पॉइंट जीरो नौ, यानी कि यहाँ पर इसका मतलब है कि आपको एक करोड़ यहाँ पर नौ हजार रुपए समथिंग आपको मिलेंगे। तो आप यहाँ पर देख सकते हैं जो कि दो लाख रुपए अगर आप जमा कर देते हैं तब, ठीक है। इतना आपको जो प्रॉफिट है वो तो एफडी में भी नहीं होगा और दूसरे Mutual fund में भी नहीं होगा, अगर आप कॉन्ट्रा फंड से हटकर दूसरे फंडों में जाते हैं तब, ठीक है। जो कॉन्ट्रा फंड है वो सबसे ज़्यादा अधिक रिटर्न दे रहे हैं, ठीक है। अब इस एसबीआई का जो कॉन्ट्रा फंड है ये कब बना है, यानी कि कब शुरू हुआ है और कितना समय हो गया, वो चलिए हम यहाँ पर जान लेते हैं। तो मैं यहाँ पर एक न्यू पेज को ओपन कर लेता हूँ सिंपली, और मैं यहाँ पर सर्च बार में जाता हूँ, यहाँ पर लिख देता हूँ एस बी आई कॉन्ट्रा, और उसके बाद में हम इस पर सिंपली क्लिक करते हैं।
अब जो आपका एग्जिट लोड था वो आप यहाँ पर देख सकते हैं, एग्जिट लोड, ठीक है। एग्जिट लोड आपको एक परसेंट देना होगा अगर आप एक साल से पहले निकालते हैं तब, ये बात मैंने आपको पहले भी बताई थी। और उसके बाद में मैं यहाँ पर नीचे की तरफ स्क्रॉल करता हूँ तो आपको यहाँ पर ये देखने को मिल जाता है जो Mutual fund है वो एसबीआई का Mutual fund है और ये लॉन्च हुआ है, जो इसकी लॉन्च डेट है यानी कि एक जून को 2013 में ये लॉन्च हुआ है, ठीक है। एक्चुअली में माने तो जो Mutual fund है दूसरे, ठीक है, उनसे ये Mutual fund अधिक दे रहे हैं, यानी कि जो कॉन्ट्रा Mutual fund है वो, ठीक है, क्योंकि इनका जो पैसा हम इनमें निवेश करते हैं तो जो इनके फंड मैनेजर हैं, ठीक है, क्योंकि अगर हम किसी भी Mutual fund में पैसे को निवेश कर रहे हैं तो उसका एक फंड मैनेजर होता है या दो फंड मैनेजर होते हैं, ठीक है। तो एक्चुअली में वो फंड मैनेजर क्या करते हैं, उस पैसे को वो जमा करके नहीं रख सकते हैं, उन्हें वो पैसा इन्वेस्ट करना ही होगा, ठीक है, अलग-अलग कंपनियों में, ठीक है। तो ऐसे में यह है कि आपका जो पैसा है वो ऐसी जगह लगता है जैसे कि प्रॉपर्टीज खरीदना और वहाँ पर बिल्डिंगें बनना, तो उनमें जो पैसा लगता है तो उनसे जो पैसा वापस आने में वहाँ पर कुछ समय लगता है, ठीक है। तो आपको यहाँ पर अधिक प्रॉफिट तभी देखने को मिलेगा अगर आप एक लॉन्ग टाइम में, यानी कि तो आपको अधिक प्रॉफिट तभी देखने को मिलेगा अगर आप अपने पैसे को अधिक समय के लिए छोड़ते हैं तब। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं आपको ये सब कुछ समझ में आ गया होगा कि आखिर आप दो लाख रुपए से एक करोड़ रुपए कितने समय में बना सकते हैं और आपको कितना टैक्स पे करना पड़ेगा, और एक्चुअली में जब भी आप Mutual fund में पैसे को निवेश कर रहे हैं तो आपको कौन-कौन सी बातों को ध्यान रखना चाहिए। तो दोस्तों उम्मीद करता हूं video अगर आपको अच्छी लगी तो video को लाइक करें, चैनल पर नया है चैनल को सब्सक्राइब करें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियोस में।